हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे इंडिया और श्रीलंका के बीच में जो एशिया कप 2023 का फाइनल खेला जाएगा। देखो बहुत बड़ा मैच होने वाला है दोनों टीम्स के लिए, लेकिन हम लोग ये एक्सपेक्टेशंस रख के चलेंगे कि भाई इंडिया की टीम इस मैच में जरूर विन करेगी और मैच को विन करने के साथ साथ भाई एशिया कप को भी विन करके जाएगी, ठीक है। तो एक बार comment सेक्शन में इंडिया इंडिया का नारा आप लोग जरूर से लगा देना, ठीक है। बाकी इस वीडियो के अंदर हम लोग क्या स्पेशली चीज़ें देखेंगे वो आपको बता दूँ। हम लोग जो है इस वीडियो के अंदर पाँच जो है जीएल के टीम्स यानी कि grandleague की टीम्स देखने वाले भाई डिफरेंट डिफरेंट मैंने यहाँ पे टीम कॉम्बिनेशन आप लोगों के लिए क्रिएट करे हैं। थोड़ा सा रिस्क आपको उठाना पड़ेगा अगर आपको जीएल विन करने तो क्या क्या मैंने अपनी टीम्स के अंदर रिस्क लिए वो चीज़ आपको बताऊंगा और आप लोग क्या चेंजेस कर पाओगे वो भी आपको थोड़ा सा समझने पड़ेंगे, ठीक है। तो पांचों grandleague की टीम्स आपको देखने भाई बिल्कुल भी मिस मत करना और अपने अकॉर्डिंग अगर आपको जो बेस्ट लगे वो चेंजेस फिर आप लोग कर सकते हो, ठीक है। बाकी स्मॉल लीग की टीम का वीडियो ऑलरेडी आ चुका है, अगर आपने वो नहीं देखा तो आप लोग सबसे ऊपर हमारे चैनल पर जाओगे आपको वो वीडियो मिल जाएगा, तो वो भी एक बार आप लोग जरूर से वॉच कर लेना, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग पांच जो है जीएल की टीम्स देखेंगे, तो वीडियो कंप्लीट देखना। सबसे पहले दोस्तों चैनल पर नए होती है और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। किसी भी मैच की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी दोस्तों। वीडियो पसंद आई, वीडियो में बताई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। Telegram Channel का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे comment सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर टॉप में एक पिंड comment है, वहाँ पे लिंक मिल जाएगा। सिंपली उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लेना। टॉस होने के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी, फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट पे कोई भी चेंजेस वगैरह किए जाएंगे या फिर जीएल की टीम्स में कोई चेंजेस किए जाएंगे, आपको टेलीग्राम पे मैं जरूर अपडेट करूंगा। तो टेलीग्राम के साथ में जुड़ जाना भाई, लिंक आपको नीचे comment सेक्शन और वीडियो को डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर पिंड comment है, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, सिंपली वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। अब यहाँ से देखो हम लोग अगर जीएल के पांच टीम्स की बात करूँ तो सबसे पहले आपको बता दूं, यहाँ पे देखो आपके लिए ना दो करोड़ की मेगा grandleague है, ठीक है, जहाँ पे फर्स्ट प्राइस रहेगा भाई दो करोड़ रुपए, लेकिन टोटल जो रहेगी वो यहाँ पे पचपन करोड़ की मेगा जीएल आपके लिए ओपन हो रखी है। तो भाई मिस मत करना, डिफरेंट डिफरेंट टीम कॉम्बिनेशन बना के अपनी किस्मत आजमा सकते हो, ठीक है। अगर क्या पता आपका तुक्का लग भी भाई, ठीक है, तो ध्यान रखना आपको मैक्सिमम यहाँ पे आठ से दस टीम्स बना के जरूर चलना है। तो सबसे पहले टीम नंबर एक के कॉम्बिनेशन की बात करेंगे, तो ये मेरा टीम नंबर एक का कॉम्बिनेशन है जो कि आपको थोड़ा सा ना सेफ टीम दिखेगी, जहाँ पे के राहुल मेरी टीम में रहेंगे और यहाँ पे कुशाल मेंडिस रहेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में, रोहित रहेंगे भाई, विराट रहेंगे, चरित असलंका रहेंगे और यहाँ पे शुभमन गिल मेरे पास में बैटिंग सेक्शन से रहेंगे, जबकि ऑलराउंडर सेक्शन से रविंद्र जडेजा और यहाँ पे डी वेलालागे मेरी टीम में रहेंगे, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव और यहाँ पे भैया पाथिराना, ये मेरी टीम रहेगी। देखो टीम नंबर एक का कॉम्बिनेशन है, बट ये जो टीम है मैं आपको जेनुअनली एक बात बता दूं, ये टीम ना थोड़ा सा सेफ टीम है, ठीक है। I think आप लोग इस टीम के साथ में शायद जीएल ना विन कर पाओ, लेकिन ये टीम उन लोगों के लिए जो कि भाई जीएल के अंदर सिर्फ एक ही टीम लगा के खेलते वो बड़ा रिस्क नहीं लेना चाहते, ठीक है। बाद में comment करते कि भाई हम लोग जीएल विन नहीं कर पाते, हमारी सिर्फ एंट्री वापस आती है। भाई जब तुम सिंगल टीम के साथ में जाओगे ना तुम्हारी एंट्री ही वापस आएगी, ये चीज़ हमें हमेशा ध्यान में रखो, क्योंकि यार बंदे पागल नहीं है भाई जो बीस बीस टीम्स लगा के खेल रहे हैं, तुम्हारी एक टीम उनकी बीस टीम के साथ में कहाँ देखो कंपीट कर पाएगी, आप लोग खुद सोच के चलो। तो सिंगल टीम के साथ में तो भले ही जीएल ज्वाइन मत किया करो भाई, मैं तो आपको ये सजेस्ट करूंगा, बाकी चॉइस आपकी है। जो सिंगल टीम के साथ में जाना चाहिए तो सेफ ही टीम आप लोग लगा के चलोगे तो आप लोग इस टीम के साथ में जा सकते हो, जहाँ पे कैप्टनसी मेरे गिल को रहेगी, वाइस कैप्टनसी मेरे विराट को रहेगी। अपने अकॉर्डिंग जो भी चेंजेस लगे वो कर सकते हो, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, आरपीएस स्टेडियम के ऊपर ये मैच खेला जाएगा, यानी कि आर प्रेमादासा स्टेडियम कोलंबो के वेन्यू पे, जहां पे इंडिया और श्रीलंका का जो लास्ट मैच हुआ था ना वो आपने देख लिया होगा कितना लो स्कोरिंग मैच हुआ था, बट हर मैच में उस प्रकार का विकेट हमें नहीं देखने को मिल रहा।
लेकिन जो फाइनल पिच रिपोर्ट आएगी टॉस के टाइम पे उसके अकॉर्डिंग बैटर्स को हेल्प रहेगी या फिर स्पिन के फेवर में चीज़ें जाएंगी, वो मैं आपको टेलीग्राम पे भी अपडेट करूंगा। और फाइनली फिर आपको बता दूंगा अगर इन टीम्स में कोई भी चेंजेस करने पड़ेंगे तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। ये रहेगा दोस्तों टीम नंबर एक का कॉम्बिनेशन। इसके बाद में हम लोग आगे चलते भाई टीम नंबर दो के कॉम्बिनेशन की बात करते हैं। तो आप लोगों के सामने मेरा टीम नंबर टू का कॉम्बिनेशन है। यहाँ पे आपको चेंजेस साफ साफ दिखेंगे। के एल राहुल और यहाँ पे भैया कुशाल मेंडिस, दोनों विकेट कीपिंग सेक्शन के प्लेयर मैंने पिक कर लिए। रिसेंटली दोनों प्लेयर की जो फॉर्म है वो काफी बढ़िया देखने को मिली है, ठीक है। उसके बाद में रोहित रहेंगे, विराट रहेंगे मेरे पास में, सदीरा समारा विक्रमा रहेंगे, शुभमन गिल रहेंगे। यहाँ से मैंने चेंज क्या किया, मैंने देखो सदीरा समारा विक्रमा को टीम में पिक किया, किसको ड्रॉप करके भाई चरित असलंका को ड्रॉप करके, जिनका सिलेक्शन लगभग आपको सिक्सटी सेवन परसेंट के आसपास दिखेगा। तो इसी प्रकार आपको ना चेंजेस करने पड़ेंगे, ठीक है। ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में रविंद्र जडेजा और धनंजय डिसिल्वा मेरे पास में रहेंगे, बड़ा प्लेयर जो कि ऑलमोस्ट यहाँ पे भैया वाइस कैप्टनसी में भी तेरह से चौदह परसेंट सिलेक्शन में है, यानी कि डी वेलालागे, उनको मैंने टीम से ड्रॉप करके मैंने यहाँ पे धनंजय डिसिल्वा को टीम में पिक किया, क्योंकि इनका सिलेक्शन आपको डी वेलालागे के कंपेयर में काफ़ी कम दिखेगा और ये बड़े रिस्क आपको जीएल के अंदर तो लेने पड़ेंगे बॉस। अगर आप लोग बिल्कुल सेफ जाके खेलोगे सिलेक्शन बेस्ड टीम बना के ना, आपकी जीएल कभी भी नहीं लग सकती। ये चीज़ आप लोग हमेशा ध्यान में रखना और ये फैंटेसी की कड़वी सच्चाई है जो सिर्फ मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। दुनिया आपको भाई पता नहीं क्या क्या बताएगी, लेकिन आपको मैं जेन्युइन बात बता रहा हूँ, ठीक है। बड़े रिस्क आपको लेने पड़ेंगे, ये चीज़ ध्यान में रखो। यहाँ पे जसप्रीत बुमराह रहेंगे, कुलदीप यादव रहेंगे और मोहम्मद सिराज मेरी टीम में रहेंगे। अब ये टीम मेनली आपके लिए काम करके जा सकती है कब, जब मान लीजिए इंडिया की टीम पहले गेंदबाजी करने आएगी। उस केस में मैंने क्या किया, यहाँ पे देखो जसप्रीत बुमराह को मैंने कैप्टनशिप दे दी और यहाँ पे रोहित को मैंने वाइस कैप्टनसी दे दी। आप लोग चाहो इस टीम में राहुल को ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा कोई श्रीलंका का बल्लेबाज भी पिक कर सकते हो या फिर इंडियन टीम का एक एक्स्ट्रा गेंदबाज भी ले सकते हो। क्यों ले सकते हो उसका रीजन बता दूं। अगर आपको ये लगता है कि भाई इंडिया की टीम पहले गेंदबाजी करेगी और श्रीलंका पहले बैटिंग करते हुए बड़ा स्कोर नहीं करती है, तो मतलब मैक्सिमम विकेट श्रीलंका के गिरेंगे, और अगर बड़ा स्कोर नहीं बनेगा तो भाई टॉप ऑर्डर इनका फिर इंडिया की टीम का वो चेज भी करके जा सकता है। अब चेज करके जाएगा तो हो सकता है राहुल की बैटिंग भी ना आए, तो राहुल की जगह आप लोग इस टीम में चेंज करके अदर कोई प्लेयर अपनी टीम में ले सकते हो, चाहे वो बैटिंग सेक्शन का हो श्रीलंका टीम की साइड से, या फिर भैया कोई आप इंडिया टीम का एक एक्स्ट्रा बॉलर भी लेके चल सकते हो, ठीक है। इस प्रकार चेंजेस करोगे, लेकिन जब इंडिया पहले गेंदबाजी करेगी और श्रीलंका बड़ा स्कोर नहीं करेगी, अगर आपको ये चीज़ लगती है तो आप लोग राहुल की जगह पे वो चेंज करोगे, ठीक है। बाकी ये अपना जो है टीम नंबर टू का कॉम्बिनेशन है, कैप्टनसी बुमराह पे रहेगी, वाइस कैप्टनसी रोहित पे रहेगी। मेनली ये टीम वर्क करके जाएगी मोस्टली यहाँ पे जब इंडिया की टीम पहले गेंदबाजी करने आएगी, ठीक है। आगे बढ़ते भाई यहाँ से बात करेंगे टीम नंबर तीन के कॉम्बिनेशन के ऊपर। इसमें भी आपको थोड़े बहुत चेंजेस देखने को जरूर मिलेंगे। अब यहाँ से देखो मैंने कुशल मेंडिस को टीम से ड्रॉप कर दिया, ठीक है। के एल राहुल एकमात्र मैं भारतीय बल्लेबाज टीम में पिक करके चलूंगा, विराट मेरे पास में रहेंगे, रोहित को मैंने ड्रॉप कर दिया। मतलब कुशल मेंडिस और रोहित शर्मा दो बड़े प्लेयर मैंने ड्रॉप कर दिए, क्योंकि जीएल है भाई, इतने बड़े रिस्क तो आपको उठाने पड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे सदीरा समारा विक्रम और चरित असलंका, ये दो प्लेयर मैं पिक करूंगा। आप लोग मेरी टीम्स में एक चीज़ नोटिस कर पाओगे, मैंने श्रीलंका के ओपनर्स को कहीं पर भी पिक नहीं किया। उसका रीज़न क्या है? क्योंकि भाई सामने जसप्रीत बुमराह रहेंगे और सामने रहेंगे मोहम्मद सिराज, ठीक है। और जसप्रीत बुमराह क्या कर सकते हैं स्टार्टिंग के ओवर्स में वो आपको भी पता है, सिराज क्या कर सकते हैं वो आपको भी पता है। और ये हर टीम में मैं बड़ा रिस्क लेके चल रहा हूँ क्योंकि मैंने किसी भी टीम में श्रीलंका के ओपनर्स को नहीं रखा, क्योंकि मैं ये चाहूँगा श्रीलंका के ओपनर्स के विकेट थोड़ा जल्दी जरूर गिरेंगे, ठीक है। गिल मेरे पास में रहेंगे, दसुन शनाका के साथ में मैं डिफरेंशियल किया। यहाँ से देखो मैंने ड्रॉप कर दिया धनंजय डिसिल्वा को और एक बार फिर से मैंने पिक कर लिया यहाँ पे डी वेलालागे को। अब डी वेलालागे को टीम में पिक करने का बेनिफिट सबसे बड़ा पता है क्या है, वो ये कि भाई देखो दस ओवर की गेंदबाजी तो आपको मिलेगी, बट ये ना बंदा आपको बल्लेबाजी में भी बढ़िया रन मार के दे सकता है, तो इसको जो है टीम में पिक करने का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट वो बनेगा। बाकी आप लोग अपनी टीम में अगर इनको प्लस पॉइंट रख के कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी देना चाहो तो भी आपके लिए थोड़ा सा सेफ ऑप्शन बन जाएगी, ठीक है। गेंदबाजी सेक्शन से बुमराह रहेंगे, कुलदीप रहेंगे, यहाँ पे पी मधुशन मैंने डिफरेंशियल रखा, यहाँ पे पाथिराना को मैंने डिफरेंशियल रखा। अब एक चीज़ देखोगे मैंने श्रीलंका के ना गेंदबाज जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा फोकस कर रखे, क्यों? क्योंकि ये टीम मेनली वर्क करेगी जब श्रीलंका की टीम पहले गेंदबाजी करेगी। यहाँ से पाथिराना और पी मधुशन दोनों आपको भाई डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, विकेट मिलने के चांसेस बनेंगे। अगर स्पिन होगा विकेट पे तो असलंका और वेलालागे पूरे दस दस ओवर डाल सकते हैं। वेलालागे के तो दस कंफर्म मान के चलो, चाहे बैटिंग विकेट हो या फिर भैया स्पिन फेवर विकेट हो, ठीक है, इनके दस ओवर कंफर्म मान के चलो। लेकिन अगर स्पिन ट्रैक रहेगा लास्ट मैच की तरह तो हो सकता है असलंका भी फिर आपको वहां से सात से आठ ओवर की गेंदबाजी करते हुए दिखे। अगर मान लीजिए स्पिन नहीं होता है, अगर ज़्यादा स्पिन नहीं देखने को मिलता तो दसुन सनाका फिर मैक्सिमम ओवर्स डाल के जाएंगे। तो उस कंडीशन में मैंने यहाँ पे देखो सनाका को भी टीम में पिक कर लिया और नॉर्मली इंडियन टीम के सामने सनाका का जो परफॉर्मेंस होता है ना वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है। अब हर मैच में तो बंदा परफॉर्म नहीं कर सकता यार, वो तो एक अलग चीज़ है, लेकिन नॉर्मली अगर ओवरऑल मिला के देखा जाएगा तो शनाका का परफॉर्मेंस इंडियन टीम के सामने थोड़ा बेहतर देखने को मिलता है, ठीक है। जहाँ पे मेरी कैप्टनसी रहेगी विराट पे, वाइस कैप्टनसी मेरी असलंका पे रहेगी। ये रहेगा अपना टीम नंबर तीन का कॉम्बिनेशन। उसके बाद में आगे बढ़ेंगे भाई, यहाँ से बात करते हैं टीम नंबर चार के कॉम्बिनेशन की। अब आप लोग मेरी जो टीम नंबर चार रहेगी वो अपनी स्क्रीन पे देख पाओगे। यहाँ से मैंने कुशल मेंडिस को रखा तो मैंने के एल राहुल को ड्रॉप कर दिया। यहाँ से मेरे पास में रोहित रहेंगे, विराट रहेंगे और शुभमन गिल रहेंगे, तीनों भारतीय टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज, ठीक है। चरित असलंका रहेंगे, सदारा समारा विक्रमा को टीम से ड्रॉप कर दिया, जडेजा को टीम में पिक कर लिया। यहाँ से आप लोग देखा पाओगे पाथिराना को मैंने टीम से रिमूव कर दिया, पी मधुशन को टीम से रिमूव करके मैंने यहाँ पे दशुन शनाका, धनंजय डिसिल्वा और यहाँ पे भैया डी वेलालागे, चार मैंने जो है प्लेयर पिक कर लिया। यहाँ पे देख सॉरी तीन जो प्लेयर है वो मैंने पिक कर लिया श्रीलंकन टीम के ऑलराउंडर सेक्शन से। बुमराह कुलदीप मेरे पास में रहेंगे। अब यहाँ से कुलदीप को मेरी कैप्टनसी रहेगी, वाइस कैप्टनसी मेरी कुशल मेंडिस को रहेगी, ठीक है। ये रहेगा अपना टीम नंबर चार का कॉम्बिनेशन। अपने अकॉर्डिंग जो चेंजेस ठीक लगे आप लोग वो कर सकते हो। अगर आपको इनमें से कोई प्लेयर नहीं चाहिए तो आप लोग इस टीम में क्या करोगे, इनमें से कोई भी एक प्लेयर अपनी टीम से ड्रॉप करके आप लोग यहाँ पे श्रीलंका का कोई एक ओपनर ले सकते हो। यहाँ पे आप लोग पाथुम निशंका के साथ में जा सकते हो। अगर दिमुथ करुणारत्ने खेलेंगे तो उनको ट्राई कर सकते हो, या फिर उनकी जगह कुशल परेरा खेलेंगे तो आप लोग उनको ट्राई कर सकते हो। कुशल परेरा देखो थोड़ा सा हार्ड एंड हिट वाला प्लेयर है, ठीक है, वो चल भी सकता है, वो बंदा फ्लॉप भी जा सकता है, लेकिन अगर रन्स करेगा ना तो फिर काफ़ी तेज़ गति से रन्स करेगा, ठीक है। तो ये रहेगा दोस्तों अपना टीम नंबर चार का कॉम्बिनेशन। उसके बाद में चलते हैं टीम नंबर पाँच और जो अपनी फाइनल टीम रहेगी इस मैच की उसके बारे में, ठीक है।
पांचों टीम्स मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे। कुशल मेंडिस मेरे पास में रहेंगे, एक बार फिर से मैंने के राहुल को टीम से ड्रॉप कर दिया। रोहित रहेंगे, विराट रहेंगे, यहाँ से मेरे पास में गिल रहेंगे। तीनों मैंने इंडियन ओपनर्स को पिक कर लिया। इंडियन जो टॉप ऑर्डर के तीन बल्लेबाज हैं, सदीरा समारा विक्रम और चरित असलंका मेरे पास में रहेंगे। यहाँ से जडेजा रहेंगे, जसप्रीत बुमराह रहेंगे, कुलदीप रहेंगे और मोहम्मद सिराज रहेंगे, ठीक है। यहाँ से मेरे पास में डी वेलालागे रहेंगे। देखो तीन मैंने यहाँ पे मेनली जो बल्लेबाज है वो श्रीलंका के पिक करे, तीन मैंने मेन बल्लेबाज पिक कर लिए भारतीय टीम के, जबकि मैंने चार गेंदबाज पिक करे इंडियन टीम के, ठीक है। क्यों? क्योंकि मान लीजिए अगर इस मैच में एक बार फिर से वही चीज़ रिपीट होकर आएगी भाई, अगर इंडियन टीम पहले गेंदबाजी करती है तो आप लोग ये चेंजेस कर सकते हो। जहाँ पे बुमराह को मेरी वाइस कैप्टनसी और गिल को मेरी कैप्टनसी रहेगी। अब इंडियन टीम के गेंदबाज देखो, गेंदबाजी करेंगे पहले तो विकेट्स तो श्रीलंका के डेफिनेटली गिरेंगे। अब मान लीजिए इनमें से कोई ना कोई ऐसा प्लेयर तो होगा ना जो भाई काफ़ी अच्छी पारी खेल के जा सकता है, ठीक है। और ये चारों ही ऐसे प्लेयर है जो बल्लेबाजी कर सकते हैं। जहाँ पे डी वेलालागे जो कि आपको एक ऑलराउंडर सेक्शन का प्लेयर दिखेगा, बट ये अच्छी खासी बैटिंग करके भी जा सकता है, ठीक है। और यहाँ पे मैंने देखो फिर इंडियन टीम के टॉप तीन बल्लेबाज पिक कर लिए, क्योंकि मैं ये चाहूँगा कि इंडियन टीम के दोनों जो टॉप के तीन बल्लेबाज है ना वही इस टारगेट को, यानी कि जो भी श्रीलंका इनके सामने टारगेट रखेगी उसको ये बंदे अगर चेंज कर देना तो वो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट बन सकता है। तो ये रहेगा दोस्तों मेरा टीम नंबर पाँच का और यानी कि फाइनल टीम कॉम्बिनेशन जो कि आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। अब देखो पांच टीम्स तो मैंने आपको दिखा दी, ठीक है। अगर अपने अकॉर्डिंग आपको जो बेस्ट लगे इन पांचों टीम्स में वो चेंजेस कर सकते हो। हो सकता है एक ही प्लेयर के ऊपर आपकी भाई जीएल डिसाइड हो जाए, या फिर आप लोग वो एक चेंज जो अपने अकॉर्डिंग करो शायद वही आपके लिए काम करके चला जाए, ठीक है। तो अपने अकॉर्डिंग भी आपको जो बेस्ट लगे वो चेंजेस कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। बट मेरे अकॉर्डिंग जो पांच टीम्स होनी चाहिए, मैंने अपनी साइड से बहुत सारे डिफरेंशियल डिफरेंशियल टीम कॉम्बिनेशन यहाँ पे क्रिएट करने की कोशिश करी है, थोड़ा सा रिस्क उठाने की कोशिश करी। तो ये पांचों टीम्स मैंने आपको दिखा दी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपने अगर पूरा वॉच किया होगा तो ये वीडियो भी आपको पसंद आएगा और जो मैंने चीज़ें ट्राई करने की कोशिश करी है शायद आपको वो चीज़ें भी पसंद आई होंगी। तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लेना। किसी भी मैच के वीडियोस आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी। टेलीग्राम के साथ में भाई साहब आप लोग को जरूर से ज्वाइन करना है, ठीक है, क्योंकि टॉस के बाद में जो भी अपडेट्स होंगे ना सारी आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। अगर कोई भी चेंजेस वगैरह करने पड़ेंगे तो लिंक आपको नीचे वीडियो के comment सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर एक पिंड comment है, वहाँ पे लिंक है, सिंपली उसके ऊपर क्लिक करके टेलीग्राम को ज्वाइन आप लोग जरूर से कर लेना। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। मिलते हैं फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद रहेगी कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।